नमेश्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुती इंट्रेस्टिंग टॉपिक लेकर आया हूँ and it is related to article 244A, मैं आपको बता दूँ कि हमारे समविधान के अंदर ये article है अभी भी लेकिन अभी तक इसको implement नहीं किया गया है, जी हाँ बिलकुल, ये article relate करता है असाम राज्य से लेकिन यहाँ पर अभी जो चुनाव चल रहा है असाम के अंदर आपको पता होगा, वापस से ये जो article है वो scene में आ गया है आप देख पाऊगे, Congress will roll out article 244A रहुल गांधी टु असाम, तो यहाँ पर हम जानेंगे कि exactly है क्या ये article, ये आया कब हमारे constitution के अंदर, प्लस यहाँ पर इसका demand अचानक से वापस से क्यों बढ़ गया है, इन सब के बारे में overall context से समझने की कोशिश करेंगे, चलिए आगे परते हैं, मैं हूँ अंकित अगरवाल, और update के लिए आप मुझे follow कर सकते हैं, Instagram, Facebook और Twitter पर मेरे lecture के हब PDF आपको Facebook पर तो मिलेगी, प्लस साथ में आप मेरा Telegram चैनल जोइन कर सकते हैं, by searching, अंकित अगरवाल official, और जैसा कि आपको पता है, UPSC के एक्जाम ताने वाले हैं, अगर आप अपनी preparation कर रहे हो इस साल के लिए, या फिर कभी भी अगले साल के लिए, आप हमारे UPSC course को join कर सकते हैं, जहाँ पर आपको हर एक चीज, current plus static, सब कुछ उपलप्त करा दिया जाता है, चलिए, यहाँ पर देखते हैं, exactly हुआ कि हम क्यों इसके बारे में पढ़ने है, यह हम असाम के अंदर implement करेंगे, और यह कहाँ पर implement किया जाएगा, tribal majority district, असाम के अंदर आपको पता है कि बहुत सारे tribal areas हैं, लेकिन उस particular districts में, जहाँ पर tribal majority districts है, वहाँ पर हम इसको implement करेंगे, ताकि जो tribes, tribal के rights हैं, उनको हम safeguard कर सकें, उनके interest को हम safeguard कर सकें, इसकी यहाँ पर कुछ political बाते भी कहीं, जैसे कि BJP culture को खतम कर रही है, और Congress party जबाएगी, तो यहाँ पर 244A को, जो है, वो dilute करने से बचाएगी, और इसको implement करेगी, लेकिन यहाँ पर दूसरी party भी यह कह सकती है कि, आपकी सरकार अभी तक इतने समय से थी, तो आपने इसको क्य चलिए, यह सब politics है, यह चलता रहेगा, लेकिन हमारे और आपके लिए यहाँ पर important है कि यह article 244A है क्या exactly, तो देखेगा, यहाँ पर कहा गया है कि असाम के अंदर, यह सिर्फ और सिर्फ असाम राज के लिए आपके exam में आ सकता है, कि article 244A किस चीज से relate करता है, कौन से state से relate करता है, तो आसाम से करता है, तो यहाँ पर यह बोला किया है कि असाम के अंदर, जो tribal areas है, कुछ tribal areas है, जहाँ पर बड़ी population है tribal की, उनको autonomous state का दर्जा दिया जा सकता है, ध्यान रखेगा, autonomous state का मतलब यह नहीं है कि असाम से वो अलग राज्य बन जाएंगे, इसका मतलब कि असाम के अंदर रहते हुए ही, यहाँ पर उनको एक autonomous राज्य का दर्जा जिया जाएगा, वो असाम के अंदर ही रहेंगे, वो अलग से राज्य में count नहीं होगे, लेकिन उनका हर एक चीज, जैसे कि असाम के अंदर आपको पता है, किसी भी राज्य के अंदर जो legislature होता ह नहीं भी हो सकता है, लेकिन जितनी भी चीजे हैं उस particular region के अंदर, वो वहाँ के लोगों के द्वारा ही देखा जाएगा, और इसका मतलब यह हुआ कि उनको जादा autonomy देना, उनको जादा power देना उस particular region के अंदर, इसी से relate करता है article 244A, exact जो words हैं आप चाहो तो यहाँ पर प इसको हम ATM कहते हैं, ठीक है, जैसे आपका असाम हो गया, तृपुरा और मिजुरम और मिखाल है, इन चार राज्यों के अंदर, जो 10 region है, वहाँ पर यह वाला जो 6th schedule है, वो आपका लागू होता है, तो यहाँ पर question यही आता है कि already जब 6th schedule है, जो tribal areas में implement होता है, तो उसमे और यह article 244A, इन दोनों में difference क्या हुआ फिर, तो देखो, यह जो 6th schedule है, यह relate करता है, article 244-2 में, ठीक है, article 244-2 और article 275-1, जिसमे special provisions दिये गहा है, किसके लिए, again, tribal areas के लिए दिये गहा है, उसमें क्या होता है, इस 6th schedule में, कि जो political autonomy है, और decentralized governance है, वो दिया जाता है, इसमे क्या है, कि यह जो 4 राज्य हैं, इसमें 10 autonomous council आपको देखने को मिलें, जैसे मिघाले में 3 autonomous council है, मिजुरा में 2 है, सारी, मिजुरा में भी 3 है, तिरपुरा में single है, एक है, और आसाम के अंदर 3 है, तो total मिला कर 10 autonomous council है, इस autonomous council को आप अलग राज्य नहीं बोलते हो, लेकिन मैं मैंने आपको क्या बताया, ये जो article 244A है, इनको autonomous state का दरजा दे दिया जाता है, मतब और जादा power मिल जाती है, autonomous council के अंदर still यहाँ पर क्या होता है, कि उनको भी कुछ powers दी जाती है, लेकिन उतनी power नहीं दी जाती जितना article 244A के अंदर हो सकता है, article 244 में for example मैं आपको बत जाता है, I hope कि आप समझ गए होगे, बहुत ही simple है, article 244A जिसकी मांग चल रही है कि असाम के regions में लगाना चाहिए, उसमें और ज्यादा power होता है compared to article 6 schedule, और यहाँ पर मैं आपको map में भी दिखा देता हूँ कि असाम के अंदर कहां कहां पर यह जो 6 schedule है, वो लागू है, मैं और West Carby Anglong, यह एक ही आप कह सकते हो, तो दूसरा यह हो गया, और तीसरा I'm sure आपने सुना होगा Bordoland के बारे में, Bordoland में basically यहाँ पर 4 districts आते हैं, यह उपर जो मैं mark कर रहा हूँ, कोकराजार, चिरांग, बकसा और उदल गुरी, ठीक है, यह 4 region मिलकर, 4 district मिलकर यह बनाते ह कि यहाँ पर autonomous state का उनको दर्जा दिया जाए, next यहाँ पर question आता है कि यह जो demand है autonomous state की, 244A आया कहां से, क्योंकि आप याद रखेगा, हमारे समविधान में, जब भी आप किसी article के आगे, A, B, इस तरह की चीज़ें देखते हो, इसका मतलब यह हुआ कि यह संसोधन करके ला ने लग जया था, 1960 में क्या हुआ कि जितने भी हिली रीजेंस में अंदर, जो tribal parties थी, वो एक जूट हो गई, अपने आपको merge कर लिया, और all party hill leaders conference बना दिया, और इस conference का main यही मकसद था, उनको अलग राज का दर्जा दिया जाए, और काफी बड़ा agitation चला था, finally लेकर इसक कर्भी एंगलॉंग और जो North Kutcher Hills है, इन लोगों को भी बोला गया था कि अगर आप चाहो तो मिघाले में शामिल हो सकते हो, जी हाँ, यह जो आप region देख रहो ना, कर्भी एंगलॉंग और यह, यह चाहते थो मिघाले में शामिल हो सकते थे, लेकिन उनके जो leaders ने उन्हों आगयागा, उस समय यहाँ पर सरकार ने बोला था कि हम इसके तहट आपको power दे देंगे, तो आप आसाम में ही बने रहो और leaders ने मान लिया, लेकिन क्या हुआ कि देखो अब वही चीज़ होता है कि political parties promise कर देती हैं, यह चीज़े हो जाती हैं, लेकिन उसको implement नहीं किया गया Article 244A को अभी तक आसाम के अंदर implement नहीं किया गया, जिसकी वज़े से यह जो पुरा movement है, और ज़्यादा बड़े का, जाहिर सी बात है, एक तो वो लोग मिघाले के अंदर नहीं गये, दूसरा उनको ये वाला हक नहीं मिला, इसी के वज़े से जो पुरा movement है, वो violence turn ले ले यहाँ पर करीब 1000 कर्भी militants जो हैं, उन्होंने surrender किया था, चीफ मिनिस्टर की उपस्थिती में, और ऐसा उसमें किया गया, लेकिन यहाँ पर मैं आपको पता दूँ, आज भी अगर आप देखोगे, पूरे region के अंदर, जो हिली एरियाज है, जहाँ पर tribal population है, उनका पूरा इसको लागो कर रही है, अभी तक कुछ भी शॉरिटी नहीं है, क्योंकि आप देख रहे हो, पात साल हो चुके है, नया चुना आ गया है, तो अभी तक implement नहीं किया गया है, लेकिन जैनवरी की समय यहाँ पर क्या हुआ था, कि जो autonomous hill district से जो MP चुन कर आते हैं, वो BJP के MP थ उनके पास भी अप्रोच किये थे लोग इस demand को लेकर, लेकिन अमिर शाह ने अभी तक सिर्फ एक special development package का announcement किया है, अभी तक यह नहीं कहा है कि article 244A implement किया जाएगा, तो I hope कि यहाँ पर आप आप कुछ चीजें जो clarity है इसके बारे में, इस article के बारे में इतना ज़ादा important क्य हैं और असाम चुनाओं के अंदर इसकी चर्चा क्यों रही है, definitely आप कह सकते हो कि इस बार के प्रिलेंस में या फिल्मेंस में इससे related question आ सकता है, and I am sure कि आप इसको अच्छे से अब tackle कर पाओगे, जाने से पहले एक interesting आपके लिए question लेकर आए हो, क्योंकि हम schedule की बात कर रह आप जाकर प्ले कर सकते हो, अगर आप उससे economy पढ़ना चाते हैं, कोई भी course purchase करना चाते हैं, study IQ आप पर जा सकते हैं, होग की वीडियो आपको पसंद आया होगा, मिलता आप से next time, till then, thank you very much, see you soon.